केंद्र सरकार ने दिवाली से पहले असंगठित क्षेत्रों में काम करने वाले मजदूरों को बड़ा तोहफा दिया है। मोदी सरकार ने श्रमिकों के लिए वेरिएबल डियरनेस अलाउंस यानी VDA में संशोधन किया है और उन्हें मिलने वाली न्यूनतम मजदूरी दर को बढ़ाकर एक हजार पैंतीस रुपये प्रतिदिन करने का ऐलान किया है। रिपोर्ट्स की मानें तो श्रमिक वर्ग की जीवन शैली को बेहतर बनाने के उद्देश्य से सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है। श्रम मंत्रालय की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि इस कदम का मकसद मजदूरों का खर्च बढ़ने से पार पाने में मदद करना है। इस बदलाव के बाद निर्माण, साफ सफाई, सामान उतारने और चढ़ाने जैसे अकुशल काम में लगे श्रमिकों के लिए क्षेत्र ए में न्यूनतम मजदूरी दर सात सौ तिरासी रुपये रोजाना और बीस हजार तीन सौ पचासी प्रतिमाह होगी। इसके अलावा सरकार की तरफ से अलग-अलग कैटेगरी के मद्देनजर न्यूनतम मजदूरी की दरों में बदलाव किए गए हैं, जिसमें Semi-Skilled श्रमिकों के लिए न्यूनतम दर आठ सौ अड़सठ प्रति दिन होगी। वहीं बात करें कुशल, लिपिक और बिना हथियार वाले चौकीदार या गार्ड यानी Skilled Workers की तो उनकी न्यूनतम मजदूरी बढ़ाकर नौ सौ चौवन रुपये प्रति दिन किया गया है। तो अत्याधिक कुशल के लिए यह दर एक हजार पैंतीस रुपये प्रतिदिन होगी। इससे पहले ही दिल्ली सरकार ने भी मजदूरों के हक में ऐसा फैसला किया था। मिनिमम सैलरी की नई दर को एक अक्टूबर 2024 से लागू किया जाएगा।